नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Today Talk के इस वीडियो में। दोस्तों, cbse बोर्ड, Rbse बोर्ड और तमाम जितने भी देश में बोर्ड काम करते हैं एजुकेशन को लेकर, दसवीं बारहवीं कक्षाओं को लेकर, उन सब का धीरे धीरे फैसला आ रहा है। Rbse और cbse अपना फैसला बता चुके हैं कि हम दसवीं बारहवीं बच्चों की परीक्षाएं रद्द कर रहे हैं और उनका अब प्रमोशन होगा। अब दोस्तों, प्रमोशन होने तक की बात सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वर्तमान स्थिति को देखते हुए प्रमोशन का तरीका ठीक है। लेकिन प्रमोशन किस आधार पर किया जाएगा ये बड़ा सवाल है। वो बच्चे जो रात दिन एक करके मेहनत कर रहे थे और अपना जो टारगेट है 90 प्लस का रख रहे थे, उन बच्चों का क्या होगा। साथ ही किस आधार पर एवरेज मार्क्स निकाले जाएंगे, एक बच्चे को अपनी मार्कशीट में कितने प्रतिशत अंक मिलेंगे उस प्रमोशन के आधार पर, ये बड़ा सवाल है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं कोशिश करूंगा कि आपको प्रमोशन के जो तरीके होते हैं वो बताऊं और साथ ही जो ऑब्जेक्शन वाले सवाल है वो इस वीडियो में आपके साथ में शेयर करूं, ताकि बहुत सारी बातें आपके सामने रख सकूं। अगर आप दसवीं बारहवीं के हैं तो आप ज़रूर इस वीडियो को ध्यान से देखें। अगर आप किसी बच्चे के पेरेंट्स हैं तो ज़रूर इस बात को अपने बच्चे के साथ में साझा कीजिएगा, इससे बहुत सारी जानकारी आपको मिलने वाली है। दोस्तों, क्या बड़े सवाल है इस प्रमोशन के ऊपर मैं आपको बता देता हूं। देखिए, मुझे ना प्रमोशन से ऑब्जेक्शन है ना एग्ज़ाम रद्द होने से ऑब्जेक्शन है। मैं कुछ चीज़ें पहले से क्लियर कर देता हूं। मेरी बात करने का जो मुद्दा है या मकसद है वो ये है कि प्रमोशन किस आधार पर किया जाएगा। क्या वो पुराने घिसे पिटे तरीके अपनाए जाएंगे जो आज से पहले बीसवीं सदी से चल रहे हैं या उससे पहले से चल रहे हैं? क्या कोई नया मेथड निकाला जाएगा? हम इस विषय के ऊपर आज बात करने वाले हैं। दोस्तों, मैं आपको बताता हूं कि बड़े सवाल क्या है इस प्रमोशन को लेकर, या बच्चों को आगे की क्लासों में प्रमोट किया जाएगा तो क्या-क्या दिक्कतें सामने आ सकती है। देखिए दोस्तों, प्रमोशन कैसे होगा ये सबसे बड़ा सवाल है। इसका जवाब मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। मार्किंग यानी अंक भार का निर्धारण कैसे होगा, इसका मतलब ये है कि आपकी जो अंक तालिका बनेगी, जो मार्कशीट बनेगी, उसमें मार्क्स किस तरह से दिए जाएंगे आपको। मूल्यांकन कौन करेगा, बड़ा सवाल है। मूल्यांकन कौन करेगा, स्कूलों पर छोड़ा जाएगा या बोर्ड स्वयं मूल्यांकन करेगा या पिछली कक्षाओं के आधार पर मूल्यांकन किया जाएगा। अगला सवाल है, क्या मूल्यांकन स्कूलों पर छोड़ा जा सकता है, क्या ये सही होगा अगर ऐसा होता है तो इसके ऊपर भी बात करेंगे। क्या मूल्यांकन को बोर्ड का नया तरीका खोजना पड़ेगा, ऐसा भी हो सकता है कि बोर्ड को कोई नया मेथड निकालना पड़े जो सटीक हो और ट्रांसपेरेंट हो, इसके ऊपर भी बात करेंगे। अब दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि प्रमोशन के कौन-कौन से तरीके होते हैं। यहाँ बेसिकली मैं आपके साथ में तीन तरीके शेयर करने वाला हूँ। दसवीं बारहवीं क्लास में अगर आप हैं या आपका बच्चा है तो आप ज़रूर मेरी बात को समझिएगा और ध्यान से सुनिएगा कि प्रमोशन के कौन से तीन तरीके हैं जिनके आधार पर प्रमोशन किया जा सकता है, और अगर उनके आधार पर प्रमोशन किया जाता है तो क्या कमियां रह सकती है प्रमोशन में और कौन से बड़े सवाल निकलकर सामने आ सकते हैं। हम सभी चीज़ों पर डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, सबसे पहला जो तरीका है वो है स्कूल आधारित मूल्यांकन। अगर स्कूल आधारित मूल्यांकन किया जाता है तो वो कैसे किया जाएगा।
इस मूल्यांकन में होता है दोस्तों कि बोर्ड सभी जो स्कूलें हैं उनको निर्देश देगी, सभी विद्यालयों को निर्देश देगी कि आप अपनी स्कूल के बच्चों का मूल्यांकन कीजिए, क्योंकि आपने उन बच्चों को पढ़ाया है, फिर चाहे एक साल पढ़ाया है या दो साल या तीन साल, ये मैटर नहीं करता है, लेकिन आपने एक बच्चे को पढ़ाया है तो आपको ज़्यादा जानकारी है अपने स्कूल के बच्चों के बारे में, तो आप अपने स्कूल के बच्चों का मूल्यांकन कीजिए, एक सूची तैयार कीजिए और वो हमें बोर्ड में भेज दीजिए, हम उसके आधार पर अंक भार का निर्धारण करेंगे। क्या ये हो सकता है? मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई ट्रांसपेरेंसी है, क्योंकि गवर्नमेंट स्कूल हो चाहे प्राइवेट स्कूल हो, सब यही चाहते हैं कि उनके बच्चों के अच्छे मार्क्स मिले। और आजकल पेरेंट्स इतने जागरूक हो चुके हैं, अगर ऐसा होता है तो हर पेरेंट्स स्कूल जाकर यही बोलेगा कि मेरे बच्चे के 90 प्लस अंक भेज देना या मेरे बच्चे के 80 प्लस अंक भेज देना। कोई पेरेंट्स नहीं चाहता कि उसके बच्चे के मार्क्स कम आए। यहाँ पर मैटर नहीं करता कि बच्चा कितना इंटेलिजेंट है, यहाँ मैटर करता है कि मार्कशीट में उसके नंबर अच्छे आने चाहिए, अदरवाइज हम टीसी कटवा लेंगे या किसी दूसरी स्कूल में एडमिशन ले लेंगे। तो ये मैं मुझे लगता है कि ट्रांसपेरेंट नहीं है और ऐसा ना तो बोर्ड करेगी, ना ही कोई सरकार करेगी और ना ही स्कूल वाले और ना ही कोई पेरेंट्स और ना ही कोई स्टूडेंट इस बात पर एग्री होगा, क्योंकि इसमें बहुत सारी कमियां सामने नज़र आ रही है। दूसरा तरीका क्या हो सकता है दोस्तों? दूसरा तरीका हो सकता है school plus board plus last year की क्लास, यानी कुछ अंक स्कूल को सौंप दिए जाए, कुछ प्रतिशत, जैसे 20 नंबर आपके 17 अंक के जाते हैं, जो सेशनल मार्क्स जाते हैं वो स्कूल को सौंप दिए जाएं। 30% जो मार्क्स है यानी 30 अंक है वो पिछली कक्षा के आधार पर दिए जाएं और 50% अंक जो है वो वर्तमान कक्षा यानी 10वीं और 12वीं में जितने दिन आपकी स्कूल लगी है, जो आपकी अटेंडेंस है, चाहे वो ऑनलाइन हो चाहे वो ऑफलाइन हो, और उस अटेंडेंस के दौरान जो आपके टेस्ट हुए हैं, जो प्री बोर्ड हुआ है, उसके आधार पर आपका 50 अंकों का निर्धारण हो। ऐसे करके 100 अंक जो है वो बन जाते हैं और फिर आपकी जो एवरेज मार्क्स है वो निकलकर सामने आ सकते हैं। इसमें देखो मैं एक बार फिर से आपको बता देता हूँ कि क्या हो सकता है कि जो 20 मार्क्स है, 20% जो अंक है वो स्कूल निर्धारित करे और 30% जो अंक है वो पिछली बोर्ड कक्षा, मैं पिछली बोर्ड कक्षा की बात कर रहा हूँ, इस बात का ध्यान दीजिएगा, यानी जो अभी 10वीं क्लास में है वो 8वीं क्लास के आधार पर और जो 12वीं क्लास है वो 10वीं क्लास के आधार पर उसके अंक जो है वो लिए जाएं 30% और 50% अंक जो है वो वर्तमान कक्षा के आधार पर यानी 10वीं और 12वीं के आधार पर लिए जाएं और इन तीनों को मिलाकर जो एवरेज अंक बाहर निकल कर आए वो मार्कशीट में दिखाया जाए। ये तरीका निकाला जा सकता है। अब बात करते हैं तीसरे तरीके की, जो कि cbse ने अभी पूरी तरह से लागू नहीं किया है, लेकिन संभावना है कि cbse की तर्ज पर बाकी बोर्ड प्रमोशन का काम करेंगे और उसमें क्या दिक्कतें हो सकती है, क्या वो तरीका सही आएगा या नहीं आएगा। अभी तक देखिए तरीका निकाला नहीं गया है, ऑफिशियली ऐसी कोई अपडेट नहीं आई है जिसमें cbse ने ये डिक्लेयर कर दिया हो कि हम इस आधार पर बच्चों का प्रमोशन करेंगे। हालांकि cbse से बातें निकल कर आई है जो मैं आपके साथ में शेयर करूंगा। देखिए राजस्थान बोर्ड की अगर हम बात करें तो गोविंद सिंह जी डोटासरा ने कल जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उन्होंने इतना ही बताया था कि हम बच्चों को प्रमोट कर रहे हैं, क्या फॉर्मूला होगा वो बोर्ड निर्धारित करेगा, यानी Rbse निर्धारित करेगा कि हम किस तरह से उनका मूल्यांकन करेंगे और उनकी अंक तालिका में या मार्कशीट में हम कितने परसेंटेज देंगे और कौन से सब्जेक्ट में कितने मार्क्स आएंगे, ये बोर्ड तय करेगा फिलहाल। लेकिन बोर्ड से कोई फॉर्मूला निकलकर अभी नहीं आया है। देखिए, जो सटीक फॉर्मूला जिसके ऊपर cbse बात कर रही है, और मुझे लगता है कि cbse की तर्ज पर Rbse ही कुछ ऐसा ही करेगी, क्या नया कुछ कर सकती है तो कोई संभावना ऐसी नहीं बनती है कि प्रमोशन में नया तरीका क्या निकाला जा सकता है। साथ में अगर प्रमोशन से आप संतुष्ट नहीं हैं तो आपको क्या करना है इसके बारे में भी मैं बात करूंगा। देखिए, जो फाइनल में आपको बताना चाहूँगा कि जो लास्ट मेथड है, जो तीसरा तरीका है, वो क्या हो सकता है। वो यही हो सकता है कि बोर्ड क्लासों के अंक भार है उनको देखा जाए, क्योंकि जब आपने बोर्ड के एग्ज़ाम भरे, एग्ज़ाम फॉर्म भरे थे तो उसमें आपने अपनी अंक तालिका शेयर की थी बोर्ड के साथ में, जो आठवीं क्लास की या नाइन्थ क्लास की जो थी, और जो बारहवीं क्लास में बच्चे उन्होंने दसवीं क्लास की अंक तालिका उसमें अटैच की थी फॉर्म में, तो उनके पास में आपका रिकॉर्ड वैसे भी रहता है पिछली क्लासों का, बोर्ड क्लासों का। तो उन बोर्ड क्लासों से आंकलन किया जाए, आपका मूल्यांकन किया जाए, पहला तरीका ये। दूसरा जो है कि जो स्कूल्स है उनके ऊपर 50% अंक छोड़ दिए जाए, यानी जो सत्रांक छोड़े जाते हैं ना, जो आपके 20 मार्क्स होते हैं, उसकी जगह 50 मार्क्स छोड़ दिए जाएं। तो ऐसे करके हम देखें तो यहाँ पर बन जाते हैं आपके टोटल 30 प्लस 50, 80%, और फिर 20% का रेशियो वो बोर्ड अपने पास में रखे, बोर्ड अपनी इंटेलिजेंसी के आधार पर उनका निर्धारण करे कि एक बच्चे को कितने अंक मिलने चाहिए। अगर इस तरीके से प्रमोशन होता है तो I think कहीं ना कहीं ठीक रहेगा। ये बाकी तरीकों से काफ़ी हद तक ठीक है कि 20% जो अंक है वो बोर्ड निर्धारित करे, 30% अंक जो है वो पिछली बोर्ड परीक्षाओं के आधार पर निर्धारित हो, और 50% अंक जो है वो स्कूल के अंदर बच्चे की जो एक्टिविटीज़ होती है, जो परफॉर्मेंस होती है, उसके आधार पर निर्धारित किए जाएं। अब जो 50% मैं अंक बता रहा हूँ उसमें जो सेशनल मार्क्स होते हैं, जो सत्रांक होते हैं 20 मार्क्स, वो भी साथ में है। तो ऐसा करके अगर रिजल्ट बनाया जाता है तो I think कहीं ना कहीं सही रहेगा और बच्चों के फ्यूचर में भी वो काम आने वाला है। अब देखिए दोस्तों, इसमें दिक्कत क्या रहती है? दिक्कत ये रहती है कि बहुत सारे बच्चे इतने इंटेलिजेंट होते हैं कि वो 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स भी लेकर आते हैं, नाइन्टी प्लस मार्क्स भी लेकर आते हैं, और बहुत सारे टीचर ऐसे भी होते हैं जो हर साल एक टारगेट रखते हैं कि मैं इस बार मेरे इतने बच्चों को 100 आउट ऑफ 100 दिलवाऊंगा। तो ऐसे में वो टीचर और वो बच्चे सेटिस्फाई नहीं होंगे, क्योंकि हो सकता है जिस बच्चे के 95% बनते उनके प्रमोशन में 90% ही बने या 85% ही बने। तो उन बच्चों को क्या करना है, उन बच्चों को एक मौका मिलेगा एग्ज़ाम देने का, और वो एग्ज़ाम कब होगा? जब कोविड की सभी सिचुएशंस नॉर्मल हो जाएगी, जब सभी परिस्थितियां ठीक हो जाएगी तो उनका एग्ज़ाम होगा। बोर्ड एक अपॉर्चुनिटी छोड़ेगा, उनके लिए एक ऑप्शन रखेगा कि अगर आप ऑब्जेक्ट करते हैं तो आपको मौका दिया जाएगा एग्ज़ाम देने का। आप एग्ज़ाम देकर अपने दम पर मार्क्स ला सकते हैं, हमारी तरफ से छूट है। लेकिन अगर आप एग्ज़ाम देने जाएंगे या आप ऑब्जेक्शन करके एग्ज़ाम फॉर्म अप्लाई करेंगे तो एक बात का ध्यान रखिएगा कि आपकी जो प्रमोशन की सर्टिफिकेट है यानी जो मार्कशीट है वो बिल्कुल काम नहीं आएगी। फिर आपके जो मार्क्स एग्ज़ाम में आएंगे वही आगे आपकी मार्कशीट में शो होंगे। तो आपको इनमें से कौन सा तरीका ठीक लगता है ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और जो भी आपका विचार हो, आपका ओपिनियन हो इस प्रमोशन को लेकर, आप ज़रूर शेयर कीजिएगा। एक सवाल और है मेरा आपसे कि जो एग्ज़ाम रद्द किए गए हैं, क्या ये फैसला बोर्ड का सही है या गलत है? आपके हिसाब से एग्ज़ाम होने चाहिए थे या ये रद्द सही है? आप बताना मेरे को कमेंट बॉक्स में ताकि आपके विचार साझा हो सके। और दोस्तों अगर आप 10वीं या 12वीं क्लास में हैं तो मैं आपको बताना चाहूँगा इस चैनल पर आपको केरियर गाइडेंस, केरियर काउंसिल, सरकारी भर्तियों की सटीक और सही जानकारी, जो सिलेक्टेड बच्चे होते हैं सरकारी नौकरी में, चाहे वो कांस्टेबल हो, चाहे वो एसएससी जीडी में हो, चाहे सीएचएसएल में हो, चाहे वो सीपीओएसआई हो, चाहे वो सीजीएल में हो, चाहे वो स्टेट पीसीएस के किसी एग्जाम में हो, चाहे वो आरपीएससी में हो, चाहे वो आरएसएम एसएसबी में हो, हम उनका इंटरव्यू लेते हैं ताकि आप लोगों को हर नौकरी के बारे में सही जानकारी मिल सके, किस तरह से भर्तियां करवाई जाती है, किस तरह से सिलेक्शन लिया जाता है, एग्ज़ाम में आपसे क्या पूछा जाता है, किस तरह से एग्ज़ाम अटेंड करना होता है, क्या तैयारी करने की स्ट्रेटजी होती है, स्मार्ट स्टडी कैसे करनी होती है, कम समय में सरकारी नौकरी कैसे हासिल कर सकते हैं, सरकारी नौकरी की तैयारी कैसे करनी होती है, ये सभी चीज़ें इस चैनल पर आपको समय-समय पर उपलब्ध करवाई जाती है। तो मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप ज़रूर हमारे साथ में जुड़िए। इसमें आपका कोई खर्चा नहीं होने वाला है, बिल्कुल कोई पैसा नहीं लगेगा। आप बस सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और ऑल पे क्लिक कर दीजिए। मेरे जो भी वीडियोज आएंगे उनकी नोटिफिकेशन आप तक आती रहेगी। अगर आप पेरेंट्स हैं तो ज़रूर अपने बच्चे को इस चैनल को देखने की सलाह दें ताकि हम जो जानकारी देते हैं वो बहुत सारे लोगों तक पहुंच सके। Thanks for watching. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।